हेलो दोस्तों आज की जो वीडियो है उसमें हम बात करेंगे इंटेरोगेटिव और अफॉर्माटिव एंड नेगेटिव सेंटेंस ज्यान दिजेगा इससे पहले मैंने कुछ वीडियो बनाएं कुछ पार्ट बनाएं यह पांचों पार्ट है अगर आप इससे पहले ट्रांस्फॉर्मेशन के यह क्लास 11 12 ग्रामर के सारे पार्ट दिखना चाहते हो तो उपर दे यह लिंक पर जरूर जाके देखें जो मैंने अभी आरो किया है वहां पर जरूर जाके देखें आपको दिख जाएगा सारे ठेक है तो हम जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे थोड़ जल्दी पढ़ेंगे कि में भी सेंटेंस आपने पढ़ा हो तो थोड़ा समय चीजों को बार-बार नहीं रिपीट करूंगा एक ही बार बोलूँगा समझाने कोशिस करूँगा नहीं आए अगर तुम जे कमें बॉक्स में तो पाईएगा इंटेक्शेंजी । प्रप्रास्वीहार थान दीजिएा धियान दिजिएगा। में इसका नेगेटिव हुए जो पर रहे हुए हिए हुए हुए भाली हम पूछेन कि मतलब जो है वो similar हो वो change ना हो main जो motto होता है transformation का कोई भी किसी में भी change करो main motto होता है कि उसकी meaning change नहीं होनी चाहिए तो यहाँ पर देखे she is a beautiful girl वो एक सुन्दर लड़की है इसको meaning change ना हो तो simple है जब not लगा रहे हो तो beautiful का उल्टा गोल देंगे तो क्या हो जाएगा she is not an ugly girl beautiful का उल्टा अगली और not लगा दिया यानि कि वो अच्छी लड़की है उसका negative में कैसे भोल सकते है वो बुरी लड़की नहीं है या वो भती लड़की नहीं है अर्थात वो अच्छी लड़की है सुन्दर लड़की है you like me तुम मुझे पसंद करते हो तो you do not dislike me तुम मुझे पसंद नहीं करते हो अर्थात पसंद करते हो तो दियान दिजेगा जो हम negative बना रहे होंगे तो हम देखेंगे meaning change नहीं होनी चाहिए तो ऐसे अगर आपको पकड़ना है तो आपको normally क्या करना चाहिए जो यहाँ पर adjective आ रहा है या जो verb आ रहा है उसका negative verb या negative adjective आप डिक्तो not लगा के और basic जो grammar का rule होता है उसको follow करोगे तो आपका बन जाएगा जाते है शीता loved राम तो हो जागा सीता did not hate राम सीता राम से नफरत नहीं करती थी अर्थात प्यार करती थी हम ऐसे कह सकते हैं तो यह ऐसे sentence बनाए जा सकते हैं ठेक तो यह दिमाग पर रखेगा नियम क्या कहते हैं इसके adjective या verb का विलोम अर्थात और opposite पर्योग करके not लगा कर negative sentence बनाना बनाए जाता है जैसे कि आपने उपर की examples में देखा ऐसे हम बना सकते हैं और देखिए यह दो normal sentence होगे कुछ और sentence होते हैं जो उनको कैसे बना जाता है जैसे किसी में only लिखा होता है only a little child तो यह लिखा हो है न only a little child could talk like that केवल छोटी बच्ची ऐसे बात कर सकती है यह आपको याद करना बनेगा none but ठीक है none but a girl a little child will talk like that इसमें सिर्फ अंतर क्या हुआ है हम negative बना रहे हैं तो only को ही हमको negative बना रहे हैं सिर्फ only को बाकिस sentence को में नहीं चुना है तो none का only का negative होता है none but none but ध्यान दिजेगा मैं विलोम शब्त नहीं बोल ला हूँ मैं कह रहा हूँ कि only को negative में कैसे यूज करें जब only का meaning आए मतलब बदलेना same meaning हो जैसे केवल only a child केवल एक बच्ची ऐसे बात कर सकती है इसमें क्या कह रहा है none but a little child कोई नहीं बल बलकि एक बच्चा ऐसे बात कर सकता है तो देखा जाता दोनों का meaning सही है जैसे बच्चा ऐसे बात कर सकता है कोई नहीं केवल बच्चा ऐसे बात कर सकता है तो बात दोए किये लगबग तो ये use करने का तरीका है you alone were to blame for this मतलब इसका हिंदी क्या है केवल तुम ही इस चीज के लिए मतलब तुमको blame किया जा सकता है या तुम्हे blame कर रहे है इसका होगा none but you were to blame for this कोई नहीं पर तुम हो इसके blame करने के यहां देखिए alone को हटा कर none but पहरे लग गया है और हमेशा याद रखेगा जब कभी ऐसा sentence आता है जिसमें only alone एक की बात हो रही हो और कहा जा रहा है कि यह एक नहीं किया है यह एक से ही काम होता है तो हम यह none but का यूज करते हैं और हमेशा इसको हम पहले यूज करने बाकिश sentence को वैसे का वैसा लिख देते हैं कोई चिंग चैस नहीं करते हैं वो जो वर्ट सा उसको हटा देते हैं only alone ऐसे वर्ट को हटा देते हैं और none but पहले लगा देते हैं ठीक आगे देखते हैं तो यहाँ पर लिखा हुआ है यदि वाक्य में only alone का प्रियोग किया गया हो तो उसे हटा कर स्थान पर none but का प्रियोग करते हैं ध्यान देजेगा none but का प्रियोग कर रहे हैं बाके sentence को वैसे ही लिखते रहे हैं और meaning उसकी थोड़ी सी भी change नहीं हो रही है यह ध्यान देजेगा उसकी जो meaning है वो change नहीं हो रही है वो वैसे की वैसी ही पनी हुई है, यह हमें ध्यान देना चाहिए, कि उसकी जो मीनिंग है, वो वैसे की वैसी बनी हुई है, अब जलते हैं आगे, क्या लिखा है, जैसे ही मैं पहुचा या जैसे ही मैं पहुचा बेल बजए, क्लेज में जैसे पहुचा बेल बजए, इसका हिंदी क्या होगा? या सॉरी इसका negative में इसको कैसे बोलेंगे इसके meaning ना change हो केवल उसका form change है यानि लिखने का तरीका change है लेकिन उसकी meaning change ना हो तो कैसे लिखेंगे no sooner did I इसको लिखते ही ऐसे हैं अगर यह past में है तो इसलिए did लगाएंगे हम ठीक है अगर present में हैं तो do लगाते हैं या does लगाते हैं डिपेंड करता है sentence कैसा है तो as soon as I reached simple no sooner did I reach ध्यान दिजेगा इसमें क्या answer करते हैं थोड़ा सब basic change करते हैं यहान देखिए verb का second form यूज हुआ है तो यहां में हम क्या करेंगे verb के second form के नाम पर did का यूज करेंगे do का second form क्या होता है did तो हम ध्यान दिजेगा क्या change की है as soon as को हटा दिया है हमने और उसके जगा हमने no sooner यूज किया और जो verb है कोई भी verb हो सकता यहां reached है यहां saw है इसको हम first form मना देंगे और उससे पहले did लगा देंगे क्या लगाते हैंगे did did क्या है do का second form है तो यह basic change है no sooner as soon as की जगा आजया और reached की जगा आगया did और reach को हमने simple normally लिख दिया है आपको पता है जब did आता है तो हमेशा verb का first form यूज करते हैं आपने पढ़ा होगा past and definite की negative में तो वही है as soon as I reached the college the bell rang no sooner did I reach the college than the bell rang ठीक है इसमें क्या आता है रहते हैं दीजेगा मतलब इसका हिंदी क्या होगा जितना जल्दी मैं नहीं पहुचा मतलब bell बज गई जितना जल्दी मैं नहीं पहुचा और था वही मतलब है कि मैं जैसे ही पहुचा bell बज गई कुछ अंतर नहीं है कोई अंतर नहीं है कोई किसी का weight नहीं गया जैसे कोई काम होगा तुरंत वह हो गया तो जैसे ही वह college पहुचा वैसे ही घंटी बज गया इसका मतलब यह है ठीक exercise करेंगे तब इसमना आएगा और हाँ एक्षिब मैं भूल गया ध्यान दिजएगा as soon as वाले example में कॉमा आता है affirmative में जब उसको हम negative बनाएंगे तो then लिखते हैं ठीक है तो यह basis की ध्यान दिजएगा क्या तीन changes होगे है as soon as को अटा देंगे हम लोग उसके जगा no sooner का use करेंगे ठीक है और verb का second form के जगा verb का first form यूज़ करेंगे और उससे पहरे did लगा देंगे दो changes हो गए है तीसरा है कि कॉमा हटाकर हम then का प्रियोग करते हैं किसका प्रियोग करते हैं then का किसका प्रियोग करते हैं then का प्रियोग करते हैं कॉमा हटाकर first form में change कर देते हैं ये भी मैंने बता दिया है और comma हटा कर than का प्रयूक किया है ताई ये भी मैंने बता दिया ठीक आगे चलते हैं affirmative क्या लिखा है affirmative negative sentence कैसे बनाते हैं और जैसे राम is better than हरी, राम हरी से better है इसको ऐसे कह सकते हैं उल्टा, हरी is not better than राम, उल्टा बोल दो simple सी बात है जैसे मैं बोलू आप मुझसे बहतर है या आप मुझसे अच्छे हैं तो उसका negative sentence बोलो लेकिन meaning same हो तो कैसे होगा मैं आपसे अच्छा नहीं हूँ, simple सी बात है देखिए, A जो है वो B से अच्छा है तो हम उसको ऐसे भी कह सकते है B जो है, वो A से अच्छा नहीं है simple सी बात है, ठीक वही पे है कि राम is better than हरी इसका वज़ेगा, हरी is not as good as राम, यह आपको इसके लिए पढ़ना पढ़ेगा वो positive simple sentence आपने पढ़ा होगा, transformation के पहले ही पार्ट में, simple sentence comparative sentence, पहला है, दूसरा पार्ट है उसमें है, simple, comparative, superlative उसमें देखा होगा, यह जो sentence यह क्या है, comparative degree इसको हम किसमें बतलेंगे, simple sentence से बतलेंगे, और sentence, जब simple degree में बतलेंगे, तो ध्यान देंगे हम उल्टा कर देंगे हरी को राम, राम को हरी की जगा ला देंगे और not लगा देंगे ठीक, यह practice पर डिपेंड है मैं इसको completely नहीं बता रहा हूँ क्योंकि इससे पहले ही मैं बता चुका हूँ इसको इसको नहीं clear कर रहा हूँ मतलब इसको मैं ज़्यादा explain नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैं पिछले parts में बता दिया हूँ transformation के यदि वाग के comparative degree में है और उप्यूक्त comparative degree के शब्द को positive degree में परिवर्थित करके उससे पहले so या as तथा उसके बाद as का लगा जाता है यह exercise इतना करो कर इतना clear आपको हो जाएगा simple सी बात है comparative degree में सेंटेंस है उसको हम simple sentence बनाएंगे और sentence ऐसा बनाएंगे कि meaning change ना हो तरीका बदल जा लेकि meaning change ना हो जिससे तुलनक की जाती है उससे करता की स्थान पर जिसकी तुलनक की जाती है उससे अंत में रख दिया है था मतलब वही उल्टा कह रहा है कि भाई इसको इधर कर दो देखे राम की जगा हरी आ गया और हरी की जगा राम आ गया होगा आया है न? वही मैं कह रहा था चलिए आगे चलते हैं not शब्द as या so के पहले लगा जाता है तो हमेशा अगर आप not लगा रहे तो as soon as, as good as, as beautiful as से पहले लगाते है not simple सी बात है ठीक, first helping up के just बात पांच बात affirmative sentence से negative बनाने का एक और तरीका यसे कभी-कभी यह देखते होगे कि two लिखा होता है he is too old to run यह भी मैं बता चुका हूँ two का use कैसे करते हैं उसको simple कैसे बनाते हैं he is too old to run fast इसका negative क्या हो जाएगा और meaning change नहीं होने चाहिए he is so old that he cannot run fast simple सी बात है यह पहले हम discuss कर चुके हैं इसले मैं इसको clearly मतलब ज़्यदा explain नहीं कर रहा हूँ यह पिछले की part में मैंने बता दिया है अगर आब चाहो तो बो जाके जरूर देखो मैंने वहाँ पर बता दिया है ठीक है जरूर प्रीज जाके देखिए पिछला part transformation का first या second part में मैंने इसको explain किया है वाक में first second third तीनों message किसे में देख सकते हो किसी में सायथ first या second में है वाक में प्रयोग two को हटा कर negative sentence बना जाता है उसे इसी अध्याय में पढ़ चुके है जैसे इसी अध्याय अर्था इसी chapter में पढ़ चुके है हम लोग ध्यान देजेगा meaning change नहीं होनी चाहिए तरीका बदल जाएगा लेकिन meaning change नहीं करना है यह main है ठीक है आगे changing always into never अगर कुछ sentence आते होते है जिसमें हमें उसको never में change करना है जिसे always अगर आया है तो उसको हमेशा उसका negative होगा never जिसे it's always pour when it's rain ठीक है जब pour मतलब था एक तरीकी से बहुचार होना तो हम जब हमेशा बारिश होती हो तो pour होती है कठा होती है it never rain but it pours ठीक है तो pour मतलब बारिश होती है उसको एक जगह आप क्या कर रहे हो उसको जुटा रहे हो तो it never rains but it pours तो इसका उल्टा क्या हो जाएगा simple सी बात है जो कहा जा रहा है पहले olive से जगह never लगा देंगे pour की जगह rain और rain की जगह pour और beach में but लगा रहेंगे ये दिखे तभी आएगा जब आपको tense ध्यान देज़ेगा tense जितना मेंने पढ़ाया है वो दो चीज आ जाएगी तो ये आपको बहुत easy लगेगा tense आना चाहिए otherwise आपको ये बहुत दिखकत करेगा आपको tense जो है वो आना चाहिए इसमें mean है tense आपको आना चाहिए ये ध्यान देज़ेगा ठीक है तो ये बहुत important है आके चलते है using to opposite अगर दो opposite है everyone will admit it सभी लोग इस बात को मानेंगे तो उसका उल्टा क्या होगा कोई इस बात को नहीं मानेगा सिंपल सी बात है अगर मैं कह रहा हूँ कि सभी लोग इस बात को मानेंगे इसका उल्टा क्या हो सकता है कोई इस बात को नहीं मानेगा सिंपल सी बात है ठीक दोज़रा Brutus loved Caesar ठीक है तो क्या क्यों जागा Brutus was not without love for Caesar मतलब Caesar के लिए Brutus loved Caesar Brutus Caesar से प्यार करता था इसका नेगेटिव सेंटेंस क्या होगा मीनिंग चेंद नहीं चाहिए Brutus was not without love for Caesar या इसका होतलब यह Brutus कुछ नहीं था Caesar के प्यार के लिए अर्था सिंपल सी बात है Brutus और Caesar के भी इसमें लव था प्यार था ठीक तो यह सेंटेंस करने के तरीका आए जैसे यह चोथा देखिए He wrote a letter तो इसका क्या हो जाएगा मीनिंग चेंद नहीं होने चाहिए तरीका बदल जाएगा सिंपल है He did not fail to write a letter वो कभी वो fail नहीं हुआ था पत्र लिखने मार था तो उसने पत्र लिखा था किसने पत्र लिखा था He ne ठीक है He ne क्या किया था पत्र लिखा था ठीक और मैं एक्जांपल नहीं बता रहा हूँ सिंपल इससे मैं आप समझ जाओ कोई डाउट परतानी हो तो आप पूछो ठीक है अब देखे उल्टा करना है अब नेगेटिव से अफर्मेटिव तो सिंपल सी बात है जितना हमने पढ़ा है उसको हम रिवर्स कर लेते हैं जिसे नॉन बट की जगा अर्णी लगा देंगी ठीक है अभी हमने यह उला पढ़ा था She is a beautiful girl इसका उल्टा क्या होगा She is not an ugly girl ठीक है तो पहले हम पढ़ चुके हैं इसलिए आप एक्रसाइज देखने जा रहे हैं कैसे As soon as he came He made objections Objection मतलब किसी चीज़ को रोकने के लिए बात करना To no sooner Did he come So comma जिका then होगा Then he made objection मतलब उसको आते हुए देर नहीं मतलब उसको आने में देर नहीं हुआ और उसने objection कर दी इसका मतलब यह हुआ उसको आने में एक तरिके से थोड़ा सब भी समय नहीं बिता और उसने objection कर दिया इसका meaning जो होता है Negative ही यह है जो मैंने no sooner रहा बताया था ठीक तो यह exercise आपको करना है यह चेक करिए देखिए समझेए pause करिए वीडियो को नहीं आ रहा है उसके पूछिए इसका जो PDF है आपको वो जो last chapter में पढ़ाऊँगा transformation का उसमें आपको मिल जाएगा तो वहाँ से जाकर आप देख सकते हो समझ सकते हो और कोई दिक्कत परसानी हो तो आप पूप सकते हो कि सर यहाँ पर दिक्कत थी यहाँ पर परसानी थी यह वाला आपको exercise नहीं आया या समझ में नहीं आया आप ऐसे कह सकते हो ठीक है अब interchange of interrogative and assertive sentence यह मैं next video में बनाऊँगा मैं जान मुझकी छोटा बना रहा हूँ अब छोटा बनाऊँगा तक कि आपको समझ में आ जाए और आप उसको अच्छे से जान लो तो यह जो पूरा यह ने पूरा पाट था इसको देखिये समझे कोई doubt परसानी हो तो पूछिए next video में हम interchange of interrogative and assertive sentence बताएंगे और imperative वाला भी बताएंगे ठीक है होप आपको वीडियो समझ में आई हो कहीं पर doubt परसानी हो तो आप comment box में पूछिएगा